Hello and welcome everyone. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास नाइन के English chapter reach for the top को। इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम इस चैप्टर के पार्ट वन Santosh Yadav की कहानी जिसमें बताई गई है उसको कंप्लीट करेंगे। पार्ट टू में जो इस लेसन का पार्ट टू है Maria Sharapova, उसको हम पार्ट टू में कंप्लीट करेंगे। पार्ट टू का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए students, reach for the top का मतलब होता है ऊंचाई की ओर, ऊंचाइयों की ओर, टॉप की तरफ। तो यहाँ पे इस लेसन में पार्ट वन और पार्ट टू दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। ये पहले पार्ट में हमें Santosh Yadav की कहानी बताई गई, काफ़ी मोटिवेशनल स्टोरी है। इनको वो सिचुएशन नहीं मिली, काफ़ी एडवर्स सिचुएशंस का इनको सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी इन्होंने वो कर दिखाया जो बहुत सी महिलाएँ सिर्फ सपना देख पाती हैं, पूरा कर नहीं पाती हैं। ऐसा ही Maria Sharapova के साथ था। उनको, उनकी उम्र छोटी थी, छोटी उम्र में उनको अपनी मदर से सेपरेट होना पड़ा जिनको वो काफ़ी प्यार करती थी, लेकिन फिर भी उन्होंने वो अचीव करके दिखाया जो बहुत सी महिलाओं का, बहुत सी लेडीज़ का, इवन जेंट्स का भी सिर्फ सपना ही रह जाता है। तो पार्ट वन में हम डिस्कस करते हैं Santosh Yadav के बारे में। देखिए Santosh Yadav जो थी स्टूडेंट्स, अकेली ऐसी वुमेन है इस दुनिया की जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे दो बार चढ़ाई की है, दो बार माउंट एवरेस्ट को जीता है। उनका जन्म एक ऐसी सोसाइटी में हुआ था जहां बेटे के जन्म को आशीर्वाद माना जाता था, यानी एक ऐसी सोसाइटी में जहां पेरेंट्स मेल चाइल्ड की कामना करते थे, मेल चाइल्ड को चाहते थे, ठीक है, ऐसी सोसाइटी में उनका जन्म हुआ था। और जहां पे एक डॉटर, एक बेटी अगर पैदा हो जाती तो उसको श्राप तो नहीं माना जाता था, लेकिन बेटी का को वो वेलकम नहीं मिलता था फैमिली में जो बच्चे को, मेल चाइल्ड को मिलता था। यानी फर्स्ट पैराग्राफ में ये हमें क्या बता रहा है कि जो Santosh Yadav थी उनका जन्म एक ऐसे परिवार में हुआ था जहां बेटियों के जन्म को श्राप तो नहीं मानते थे, इतना बुरा भी नहीं था बेटियों का जन्म होना, लेकिन जब बेटे का जन्म होता था तो काफ़ी खुशियां मनाई जाती थी, उस मेल चाइल्ड को काफ़ी वेलकम किया जाता था फैमिली में। जब उसकी मदर प्रेग्नेंट थी और संतोष पैदा होने वाली थी, एक ट्रेवलिंग होली मैन, एक ऋषि मुनि ने, एक संत महात्मा ने कहा, अपनी आश, अपना आशीर्वाद देते हुए कहा, ठीक है, कि आपको बेटा होगा, ऐसा वो कहने वाला था। लेकिन सब हैरान हो गए जब बच्चे की दादी ने, संतोष की दादी ने, जो कि पास ही खड़ी थी, उसने कहा कि हमें बेटा नहीं चाहिए। वो जो संत था, होली मैन था, जो वो संत महात्मा था, वो भी काफ़ी हैरान हो गया संतोष की दादी की ये बात सुन के, क्योंकि एक ऐसी सोसाइटी में वो लोग रहते थे जिस सोसाइटी में अक्सर मेल चाइल्ड की कामना की जाती थी, मेल चाइल्ड को चाहा जाता था। लेकिन सबको सरप्राइज करते हुए दादी ने कहा कि मुझे एक लड़की चाहिए, मुझे लड़का नहीं चाहिए, ठीक है।
हॉली मैन काफ़ी सरप्राइज्ड था, वो संत महात्मा भी काफ़ी सरप्राइज था, लेकिन उसने उसकी दादी की कही कहा हुआ आशीर्वाद दे दिया, चलो अगर आप लोग बेटी चाहते हैं तो मैं आशीर्वाद देता हूं, आपको बेटी ही होगी। और जैसा कि भाग्य को, जैसा कि डेस्टिनी को मंजूर था, the blessing seemed to work. उस होली मैन की, उन संत महात्मा का आशीर्वाद काम आया। संतोष परिवार में छठा बच्चा था, सिक्स्थ चाइल्ड था परिवार का, अपने मम्मी पापा का, अपने परिवार का सिक्स्थ चाइल्ड था। पांच बेटे थे और ये छठी बेटी हुई थी उस परिवार में। तो उनके, अ, SANTOSH YADAV के पांच भाई थे, हम ऐसा कह सकते हैं। जो SANTOSH YADAV थी उनका जन्म जोनियावास नाम के एक छोटे गांव में हुआ था, जो कि हरियाणा के रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। उस गर्ल का नाम संतोष रखा गया, उस लड़की का नाम संतोष रखा गया। संतोष का मतलब होता है कंटेंटमेंट, सेटिस्फैक्शन, ठीक है। लेकिन संतोष जो थी वो कभी संतुष्ट नहीं रही अपनी जिंदगी के ट्रेडिशनल तरीके से। यानी उसके गांव में जिस तरह का जीवन था, जिस तरह की ट्रेडिशनल पुराने रीति रिवाजों को मानने वाली सोसाइटी में वो बड़ी हुई थी, वो चीज़ कभी उसको संतुष्ट नहीं करती थी, उस चीज़ से वो कभी खुश नहीं होती थी। उसने अपनी ज़िंदगी अपने टर्म्स पे जीना शुरू किया, वो अपने मुताबिक अपनी ज़िंदगी जीना चाहती थी शुरू से ही। जहां बाकी लड़कियां ट्रेडिशनल सूट वगैरह, सूट सलवार वगैरह पहनती थी उन एरियाज में, या ट्रेडिशनल कपड़े पहनती थी, इंडियन ड्रेसेस पहनती थी, संतोष जो है वो शॉर्ट्स पहन के, निकर पहन के घूमा करती थी। उन दिनों हरियाणा के गांव में लड़कियों का शॉर्ट्स पहन, पहनने पे जो गांव के बुजुर्ग थे, गांव की महिलाएं थी, गांव के जेंट्स थे, वो काफ़ी ऐतराज़ किया करते थे और अच्छा नहीं माना करते थे। लेकिन संतोष ने अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीना शुरू किया। उसकी उम्र की बाकी लड़कियां या ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहना करती थी, संतोष ने शॉर्ट्स पहनना प्रेफर किया क्योंकि वो पहनना उसको पसंद था। Looking back, she says now, from the very beginning I was quite determined that if I chose a correct and a rational path, the others around me had to change, not me. Santosh आज भी कहती हैं, लुकिंग बैक, अपने पास्ट को याद करते हुए संतोष आज भी कहती हैं कि शुरू से ही मैं डिटर्मिन्ड थी इस बात को लेके कि अगर मैं कोई ऐसी चीज चुनती हूं जो करेक्ट है और रैशनल है, रैशनल का मतलब जिसमें कोई रीजनिंग है, जिसका कोई कारण है, तो मेरे आसपास के बाकियों को अपनी मेंटेलिटी चेंज करनी होगी, मैं खुद को नहीं बदलूंगी। अगर मैं सही काम कर रही हूं, ठीक है, कोई गलत काम नहीं कर रही हूं, तो मेरे साथ वालों को अपनी थिंकिंग चेंज करनी होगी, मैं अपने आप को बदलने वाली नहीं हूं। इतना डिटर्मिन्ड कैरेक्टर था संतोष का। संतोष के पेरेंट्स जो थे वो काफी एफ्लुएंट लैंड ओनर्स, एफ्लुएंट का मतलब काफी अमीर परिवार में संतोष का जन्म हुआ था, काफी जमीन उनके पास, खेती की काफी जमीन उनके पास रही होगी।
तो ये जो परिवार था संतोष का, ये अपने बच्चों को बेस्ट स्कूल्स में भेज सकता था, अफोर्ड कर सकता था, यहाँ तक कि न्यू दिल्ली, जो कि रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट के जोनियावास गाँव से काफ़ी नज़दीक था, ज़्यादा दूर नहीं था, तो वहाँ के दिल्ली के, न्यू दिल्ली के बेस्ट स्कूल्स में भी एडमिशन करवाया जा सकता था संतोष का, फैमिली अफोर्ड कर सकती थी, इतनी अर्निंग उनके पास, इतनी इनकम उनके पास थी। But in line with the prevailing custom in the family, लेकिन जैसा कि परिवार में रिवाज चलता आ रहा था, संतोष को गाँव के लोकल स्कूल में ही एडमिट करवाया गया, वहीं पे उसकी पढ़ाई शुरू करवाई गई। So she decided to fight the system in her own quiet way when the right moment arrived. उसने कहा कि जब मुझे मौका मिलेगा और जब सही समय आएगा तब मैं सिस्टम से फाइट करूँगी, अभी नहीं करूँगी, अभी मैं काफी छोटी हूँ, ठीक है, तो जब मुझे मौका मिलेगा, जब मैं बड़ी हो जाऊँगी, जब मेरी वो उम्र हो जाएगी, तब मैं सिस्टम से फाइट करूँगी। और सही मौका आया भी। जब वो 16 साल की हुई, 16 साल की होने पे गाँव की ज़्यादातर लड़कियों की शादी कर दी जाती थी। संतोष को भी के ऊपर भी प्रेशर डाला गया उसके पेरेंट्स की तरफ से कि तुम्हारी भी अब शादी कर दी जाए, शादी की उम्र हो चुकी है, ऐसा उसको कहा गया उसके फैमिली वालों की तरफ से। A marriage as early as that was the last thing on her mind. इतनी छोटी उम्र में शादी करना उसकी जिंदगी का सबसे लास्ट ऑप्शन होता, यानी वो चाहती नहीं थी इतनी छोटी उम्र में शादी करना। उसने अपने पेरेंट्स को धमकाया, थ्रेटन किया, चेतावनी दी कि वो कभी शादी नहीं करेगी अगर उसके पेरेंट्स ने उसको प्रॉपर एजुकेशन नहीं दिलाई तो। ठीक है, वो क्या कहती है अपने पेरेंट्स को कि 16 की उम्र में शादी की तो आप भूल ही जाओ, अगर आपने मुझे अच्छे से बढ़िया अच्छे लेवल की पढ़ाई नहीं करवाई तो मैं जिंदगी में कभी भी शादी नहीं करूँगी। और जिस सोसाइटी में वो रहते थे, लड़की का शादी ना करना बहुत बुरा माना जाता था। वो घर छोड़ के चली गई और अपने आप को उसने एनरोल करवा लिया दिल्ली के एक स्कूल में, उसने एडमिशन ले लिया खुद ही। जब उसके पेरेंट्स ने मना किया कि तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा हम नहीं देंगे, उसने बड़ी पोलाइटली, बड़ी विनम्रता से इन्फॉर्म किया अपने पेरेंट्स को कि वो पैसा कमाएगी पार्ट टाइम काम करके और खुद अपने स्कूल की फीस मैनेज कर लेगी। अपने परिवार वालों को उसने ऐसा मैसेज भेजा। उसके पेरेंट्स फिर प्रेशर में आए और उन्होंने अपनी बेटी का पढ़ाई का खर्चा उठाने का जिम्मा संभाल लिया। ठीक है, यानी उसने अपने पेरेंट्स के ऊपर प्रेशर बनाया कि ठीक है, आप लोग अगर मेरे दिल्ली स्कूल की एजुकेशन का पैसा नहीं देंगे तो मैं स्कूल के बाद काम करूँगी कोई पार्ट टाइम और पैसा कमाऊँगी और अपने स्कूल का खर्चा और अपना खर्चा खुद निकाल लूँगी, आपको टेंशन नहीं दूँगी मैं। तो जब पेरेंट्स को दिखाई दिया कि ये बेटी हमारी बात नहीं मानने वाली, तो आखिरकार पेरेंट्स को मानना ही पड़ा, चलो ठीक है तुम पढ़ लो अगर पढ़ना चाहती हो तो, ठीक है, हम तुम्हारा जो खर्चा है वो दे देंगे। Wishing always to study a bit more and with her father slowly getting used to her urge for More education, Santosh pass the high school examinations. हमेशा जब भी उसके पेरेंट्स उसको शादी की बात करते वो कहता नहीं मुझे थोड़ा और पढ़ना है। अ बिट मोर का मतलब मुझे नहीं, मुझे थोड़ा और पढ़ना है, देखो एक कोर्स और करने दो, बस ये कोर्स करने दो हमेशा। और उसके फादर भी आ, की भी आदत हो चुकी थी कि संतोष तो उनको रिक्वेस्ट करती और वो संतोष की रिक्वेस्ट को मान लेते। मानना ही था क्योंकि उनको पता था कि संतोष इतनी जिद्दी है कि अपने मन की करेगी, हमारी बात सुनेगी नहीं, तो इसलिए वो उसकी अर्ज मान लेते थे। संतोष ने हाई स्कूल पास किया और जयपुर चली गई आगे पढ़ने के लिए। वहाँ जयपुर में उन्होंने महारानी कॉलेज ज्वाइन किया और कस्तूरबा होटल में, हॉस्टल में एक रूम ले लिया रहने के लिए। जयपुर में पढ़ाई के लिए गई और कस्तूरबा होटल में रूम, हॉस्टल में कमरा ले लिया किराए पे रहने के लिए। संतोष याद करती हैं, Kasturba hostel faced the, Kasturba hostel faced the Aravalli hills. Kasturba हो, हो, जो हॉस्टल था वहाँ से अरावली हिल्स नजर आती थी, उसके साथ में अरावली हिल्स थी। मैं गाँव वालों को देखा करती थी मेरे कमरे से ऊपर पहाड़ों पे चढ़ते हुए, और थोड़ी ही देर में वो ऊपर पहाड़ों पे कहीं गायब हो जाया करते थे, दिखाई देना बंद हो जाया करते थे, इतना ऊँचा चढ़ जाते थे। One day I decided to check it out myself. एक दिन मैंने डिसाइड किया कि एक बार उस अरावली हिल पे मैं भी चढ़ के देखती हूँ। I found nobody except a few mountaineers. जब मैं वहाँ गई तो मैंने वहाँ पे कुछ माउंटेनियर्स, पर्वतारोही, माउंटेनियर्स होते हैं जो प्रोफेशनली माउंटेन क्लाइंबिंग करते हैं, तो मुझे कुछ वहाँ पे पहाड़ चढ़ने वाले माउंटेन क्लाइंबर्स, माउंटेनियर्स मिले। I asked if I could join them. मैंने उनसे पूछा कि क्या मैं भी उनकी टीम का पार्ट बन सकती हूँ, क्या मैं उनके साथ अरावली चढ़ सकती हूँ। To my pleasant surprise they answered in the affirmative and motivated to me take to climbing. मैं काफ़ी हैरान हुई कि उन्होंने पहली बार में ही मेरी बात मान ली। आंसर्ड मीन अफर्मेटिव का मतलब यस में जवाब दिया, हाँ में जवाब दिया, और बल्कि उन्होंने मेरे को मोटिवेट भी किया कि तुम तो बहुत अच्छा क्लाइंब करती हो, तुम्हें तो क्लाइंबिंग को अपना प्रोफेशन बनाना चाहिए, इस फील्ड में आगे तुम्हें, अ, जो है वर्क करना चाहिए। Then there was no looking back for this determined young girl. उस इंसिडेंट के बाद इस डिटर्मिन्ड छोटी बच्ची को कोई रोकने वाला नहीं था। उसने पैसे बचाए और Uttarkashi Nehru institute of mountaineering, mountaineering सीखने के लिए, पर्वतारोहण सीखने के लिए, पहाड़ों पे चढ़ने की कला सीखने के लिए उत्तरकाशी के एक नेहरू कॉलेज ऑफ माउंटेनियरिंग में अपना एडमिशन करवा लिया पैसे बचा के। My college semester in Jaipur was to end in April but it ended on the nineteenth of May. अप्रैल में उसका जयपुर में जहाँ वो पढ़ती थी, जयपुर में जहाँ वो महारानी कॉलेज में पढ़ती थी, वहाँ पे अप्रैल में उसके एग्जाम्स खत्म होने थे, सेमेस्टर खत्म होना था, लेकिन कुछ लेट होने की वजह से, अ, 19 मई को उसके एग्जाम्स खत्म हुए। और उत्तरकाशी में जहाँ उसने एडमिशन लिया था माउंटेनियरिंग सीखने के लिए, 21 को उसको वहाँ पहुँचना था। तो जाहिर सी बात है उसको जयपुर से डायरेक्ट उत्तरकाशी जाना था, ये उसकी मजबूरी थी, ठीक है। वैसे तो उसका प्लान ये था कि अप्रैल में एग्जाम्स खत्म हो जाएँगे, मैं अपने गांव जाऊंगी, वहाँ गा-, बात करूंगी अपने परिवार से, और जैसा कि हर बार होता है वो मुझे परमिट कर देंगे और फिर वहाँ से मैं उत्तरकाशी जाऊंगी माउंटेनियरिंग सीखने के लिए। लेकिन उसकी प्लान्स फेल हो गई क्योंकि एग्जाम्स थोड़ा लेट हुए, 19 मई को एग्जाम्स खत्म हुए तो वो वहाँ से सीधा उत्तरकाशी के लिए निकल गई। तो इसलिए मैं घर वापस नहीं गई और मैं सीधा ट्रेनिंग के लिए निकल गई। मुझे अपने पापा को लेटर ऑफ अपोलॉजी यानी एक माफ़ीनामा लिखना पड़ा। अब लेटर ऑफ अपोलॉजी का मतलब माफ़ी मांगते हुए एक पत्र लिखना पड़ा मेरे पापा को। Without whose permission I had got myself enrolled at Uttarkashi, क्योंकि Uttarkashi Nehru institute of mountaineering में मैंने अपना एनरोलमेंट उनसे पूछे बिना करवा लिया था, इसलिए मुझे अपने पापा से माफ़ी मांगनी पड़ी। Thereafter Santosh went on an expedition every year. उस दिन के बाद हर साल संतोष एक एक्सपेडिशन पे, माउंटेनिंग, माउंटेन क्लाइंबिंग के एक्सपेडिशन पे जाने लगी। उसकी क्लाइंबिंग स्किल्स दिन ब दिन और ज़्यादा अच्छी होती जा रही थी। Also she developed a remarkable resistance to cold and altitude, और ठंड से और ऊंचाई से उसको कोई परेशानी नहीं होती थी। Equipped with an iron will, physical endurance and amazing mental toughness, she proved herself repeatedly. Equipped with iron will, iron will का मतलब उसकी दृढ़ इच्छा शक्ति थी। फिजिकल एंड्योरेंस, स्टेमिना बहुत अच्छा था, फिजिकली बहुत स्ट्रांग थी वो। अमेजिंग मेंटल टफनेस, मेंटली भी बहुत स्ट्रांग थी वो। तो इसीलिए वो हमेशा अपने आप को प्रूव करती थी, अपनी माउंटेनियरिंग एबिलिटीज को प्रूव करती थी। The culmination of her hard work and sincerity came in 1992, just 4 years after she had shyly asked the Aravalli mountaineers if she could join them. और उसकी कड़ी मेहनत का, उसकी सिंसियरिटी का रिजल्ट उनको मिला 1992 में, सिर्फ 4 साल के बाद, उस दिन के 4 साल के बाद जिस दिन उसने अरावली के उन माउंटेनियर से अपने साथ जाने की, उनके साथ जाने की परमिशन मांगी थी। यानी बहुत जल्दी इन्होंने सक्सेस हासिल की। Santosh Yadav scaled at barely 20 years of age. Santosh Yadav scaled Mount Everest, becoming the youngest woman in the world to achieve the feat. सिर्फ 20 साल की उम्र में Santosh Yadav mountain, Mount Everest चढ़ गई, फतेह कर लिया माउंट एवरेस्ट को, और दुनिया की सबसे छोटी उम्र की लड़की थी वो ऐसा करने वाली। If her climbing skills, physical fitness and mental strength impressed her seniors, her concern for others and desire to work together with the, them found her a special place in the hearts of fellow climbers. जहां उसकी क्लाइंबिंग स्किल्स, ठीक है, पहाड़ को चढ़ने की कला, फिजिकल फिटनेस और मेंटल स्ट्रेंथ का मतलब दिमाग से जितनी मजबूत थी वो, उसके सीनियर्स को ये चीज़ काफ़ी इंप्रेस करती थी। लेकिन दूसरों की परवाह, एक साथ काम करने की इच्छा, टीम वर्क ये ऐसी चीज़ थी जो साथियों को इम्प्रेस करती थी। यानी SANTOSH YADAV जो थी वो अपने सीनियर्स के लिए तो अच्छी थी ही, उसके सीनियर्स क्या कहते थे, SANTOSH YADAV तो बहुत अच्छी स्टूडेंट है हमारी, माउंटेन क्लाइंबिंग के लिए जो फिजिकल एंड्योरेंस चाहिए होती है, जो मेंटल टफनेस चाहिए होती है, जो स्टेमिना चाहिए होता है, वो सब इसके अंदर है। लेकिन उसके साथी भी उसकी प्रशंसा करते थे, उसकी तारीफ करते थे। क्या कहते थे कि इस लड़की में टीम वर्क है, ये साथ मिलके काम करना जानती है, ये दूसरों की भी परवाह करना जानती है। तो सब उसको अच्छा ही मानते थे, उसके सीनियर्स भी और उसके, अ, को वर्कर्स भी, को क्लाइंबर्स भी। 1992 एवरेस्ट मिशन के दौरान SANTOSH YADAV ने एक क्लाइंबर की बहुत मदद की, स्पेशल केयर की, ठीक है, who lay dying at South Col, जो साउथ कोल पे मर गया था। She was unfortunately unsuccessful in saving him, लेकिन उनकी किस्मत अच्छी नहीं थी कि वो उस माउंटेन क्लाइंबर को बचा नहीं पाई। However she manage to save another climber, लेकिन उन्होंने एक और क्लाइंबर मोहन सिंह को बचाया, जो कि, जो कि साउथ कोल पे पहले क्लाइंबर की तरह मर गया होता अगर SANTOSH YADAV ने अपनी ऑक्सीजन उसके साथ शेयर नहीं की होती तो। यानी SANTOSH YADAV ने दो लोगों को बचाने की कोशिश की माउंटेन क्लाइंबिंग एक्सपेडिशन के दौरान, जिनमें से एक को वो बचा नहीं पाई, लेकिन जो दूसरा था मोहन सिंह था, उसके साथ अपनी ऑक्सीजन शेयर करके आपकी, अपनी जान की परवाह न करते हुए उसको उसने बचा लिया। बारह महीनों के अंदर ही, बारह महीनों के अंदर ही SANTOSH YADAV ने अपने आप को इंडो नेपालीज विमेंस एक्सपीडिशन का मेंबर बना लिया, ठीक है। यानी एक इंडो नेपालीज, यानी जिसमें इंडियन और नेपालीज, नेपालीज वुमेन थी, उस एक टीम थी जो माउंट एवरेस्ट पे दोबारा चढ़ाई करने जा रही थी। तो उस टीम का इनविटेशन आया, SANTOSH YADAV आप भी हमें ज्वाइन कीजिए। तो उस टीम के साथ वो हाँ भर देती हैं और चली जाती हैं और दूसरी बार माउंट एवरेस्ट को स्केल करती हैं। और ऐसा करने वाली उस वक्त वो सेकंड ऑन, मतलब ओनली फर्स्ट वुमेन थी एवरेस्ट को दो बार जीतने वाली, एवरेस्ट पे दो बार चढ़ाई करने वाली। And securing herself India unique place in the annals of mountaineering. और माउंटेनियरिंग के फील्ड में, माउंटेनियरिंग के क्षेत्र में, पर्वतारोहण के क्षेत्र में उन्होंने एक बहुत बड़ा जो प्लेस है वो अपने लिए बनाया है, बहुत कुछ करके दिखाया है उन्होंने माउंटेनियरिंग में। In recognition of her achievements, the Indian government bestowed upon her one of the nation's top honor, honors, the Padma Shri. उसकी अचीवमेंट्स को देखते हुए भारत की सरकार ने पद्मश्री अवार्ड से, जो कि दु-, इंडिया के सबसे बड़े अवार्ड्स में से एक है, उनसे उनको नवाजा है, यानी वो पद्मश्री रिसीव कर चुकी हैं, जो कि इंडिया में एक बहुत बड़ा अवार्ड है। Describing her feelings when she was literally on top of the world, Santosh has said, जब वो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई पे थी, दुनिया की टॉप पे थी, उस वक्त की अपनी फीलिंग्स साझा करते हुए वो कहती हैं, it took some time for the enormity of the moment to sink in. कितना बड़ा पल था मेरे लिए, इस बात को अपने दिल को मनाने में मुझे थोड़ा टाइम लगा, यानी मुझे बिलीव नहीं हो रहा था कि मैं कहाँ खड़ी हूँ और मैंने क्या अचीव कर लिया है। Then I unfurled the Indian tricolour, मैंने माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई पे भारत का तिरंगा लहराया and held it aloft on the roof of the world, और इसको अ, मतलब फहराते हुए मैं खड़ी रही दुनिया की छत पे, दुनिया के सबसे ऊंचे पॉइंट पे। आप सबको पता है Mount Everest highest mountain peak है पूरे वर्ल्ड की। द फीलिंग इज इनडिस्क्राइबेबल, जो मुझे उस वक्त फीलिंग थी, जो प्राउड था, वो कोई डिस्क्राइब नहीं कर सकता। I am short of words. जो इंडियन फ्लैग था वो दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी पे लहरा रहा था। बड़ा ही स्पिरिचुअल मोमेंट था मेरे लिए वो, ठीक है, बहुत ही एनकरेजिंग, बहुत ही बड़ा मोमेंट था मेरे लिए वो। I felt proud as an Indian, एक इंडियन होने पे मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा था। Also a fervent environmentalist, fervent का मतलब काफ़ी स्ट्रोंग और काफ़ी सिंसियर एनवायरनमेंट की परवाह करने वाली थी वो संतोष। वो 500 किलो गार्बेज वापस लेके आई हिमालय से। उन्होंने ये भी बहुत बड़ा काम किया। दो बार माउंट एवरेस्ट को स्केल किया ही है उन्होंने, अपने परिवार की परमिशन ना होने के बावजूद, अपनी सोसाइटी की परमिशन ना होने के बावजूद, एडवर्स सर्कमस्टेंसेज में भी उन्होंने दो बार माउंट एवरेस्ट को फतेह करके दिखाया है। और इसके अलावा एनवायरनमेंट की परवाह भी वो काफ़ी करती हैं। वो हिमालय से 500 किलोग्राम कचरा वापस लेके आई हैं, 500 किलोग्राम कचरा उन्होंने वहाँ से साफ करके दिखाया है। तो स्टूडेंट्स, पार्ट वन यहीं हमारा ख़त्म होता है। Santosh YADAV की मोटिवेशनल स्टोरी यहीं पे ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया, चैप्टर समझ में आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें, ताकि जैसे ही हम अब आपकी क्लास का कोई और कंटेंट अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपके डिवाइस पे आ जाए। जाने से पहले एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन को भी ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे एसएस के, साइंस के, इंग्लिश के, मैथ्स के काफ़ी कंटेंट आपकी क्लास का हमने अवेलेबल करवा रखा है और उसका प्लेलिस्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो जाने से पहले एक बार उसको ज़रूर से ज़रूर चेक कीजिएगा। Thank you for being with us, keep loving, keep supporting.